नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे यूपी की खबरों पर। यूपी के रामपुर में सूदखोरों के तगादों से परेशान मिठाई व्यापारी ने जहरीला पदार्थ खाकर मौत को गले लगा लिया। परिजनों ने कोतवाली पहुंचकर सूदखोरों पर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाते हुए तहरीर दी है, जिसके बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। साथ ही चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है। बाराबंकी में 12 वर्षीय किशोर की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई। जंगल में पेड़ से लटका बच्चे का शव मिला। बता दें, बच्चा होली में नाना नानी के घर आया हुआ था। घटनास्थल के पास तंत्र मंत्र की सामग्री भी मिली है, जिससे लोग बच्चे की तंत्र मंत्र से हत्या की आशंका भी जता रहे हैं। लोनी कटरा थाना क्षेत्र के योगिनी मंदिर के जंगल की ये पूरी घटना है। प्रतापगढ़ में जहरीली शराब पीने से तीन लोगों की मौत हो गई। बता दें, अब तक जिले में जहरीली शराब पीने से दर्जनों लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं अब एसपी आकाश तोमर ने मामले का संज्ञान लेते हुए उदयपुर थाना अध्यक्ष को सस्पेंड कर दिया है। फिरोजाबाद में एक फैक्ट्री में अचानक भीषण आग लग गई। आग लगने से काम कर रहे मजदूरों में अफरा तफरी का माहौल मच गया। आनन फानन में इसकी सूचना फायर ब्रिगेड को दी गई। सूचना के बाद फायर ब्रिगेड की पांच गाड़ियां मौके पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। फिलहाल आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। गाजीपुर के रक्साहा गांव के पास गेहूं के खेत में बिजली की चिंगारी से आग लग गई। रास्ते से आ रहे congress नेता अहमद शमशाद की नजर जब पड़ी तो वो अपने साथियों के साथ आग की लपटें बुझाने में लग गए। पुलिस भी मौके पर पहुंची, लेकिन युवाओं की मदद से आग पर काबू पा लिया गया। पीलीभीत में आचार संहिता की जमकर धज्जियां उड़ाई गईं। दरअसल पंचायत चुनाव के लिए वोटरों को लुभाने के लिए गांव में अश्लील डांस कराया गया। बार बालाओं के अश्लील डांस का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। थाना जहानाबाद इलाके के सिकलापुर गांव का ये पूरा मामला है। प्रदेश में बहुप्रतीक्षित त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की डुगडुगी बज गई है। आदर्श आचार संहिता लागू हुए छह दिन गुजर चुके हैं। ऐसे में जिले में नेताओं के होर्डिंग, पोस्टर, बैनर हटाने के लिए अभियान भी चलाया गया, लेकिन चुनाव आयोग की सख्ती के बावजूद भी आचार संहिता का सख्ती से पालन नहीं किया जा रहा है। अभी भी संभल के गुन्नौर तहसील परिसर के बाहर राजनीतिक पार्टियों का पोस्टर लगा हुआ है। इसके अलावा भी जनपद में कई स्थानों पर राजनीतिक पार्टियां या उनके नेताओं के पोस्टर लगे हुए हैं। अमरोहा में पालिका बोर्ड की बैठक में हंगामा हुआ। महज दो मिनट में पालिका अध्यक्ष शशि जैन ने उनसठ करोड़ के बजट को हरी झंडी दी। बोर्ड बैठक में सभासद पतियों के बीच में बोलने को लेकर भी नाराज कुछ सभासद हुए। हंगामे के बीच ही बैठक छोड़कर ईओ और पालिका अध्यक्ष चले गए। शामली में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला, जहां पर तेज गति से आ रहे अनियंत्रित ट्रक ने बाइक सवार दो लोगों को कुचल दिया। ट्रैक्टर ट्रॉली द्वारा कुचले गए दोनों युवकों को शामली के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर दोनों ने दम तोड़ दिया। वहीं मौके पर मौजूद लोगों ने ट्रैक्टर ट्रॉली चालक को पकड़ लिया और उसे पकड़कर पुलिस को सौंप दिया। दोनों मृतकों के शव को कब्जे में लेकर पुलिस ने पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
शामली पुलिस अधीक्षक की सुरक्षा में तैनात मोहित नाम के सिपाही ने उस वक्त इंसानियत का परिचय दिया, जिस वक्त एक व्यक्ति नहर पुल से छलांग लगाकर नहर में कूद गया था। ठीक उसी समय अपनी ड्यूटी में तैनात सिपाही मोहित कुमार ने डूबते हुए इंसान की जान बचाकर इंसानियत का परिचय दिया है। वहीं जिस व्यक्ति की मोहित सिपाही ने जान बचाई, वो गाँव हरड़ का रहने वाला है, जिसका मानसिक संतुलन खराब होने की वजह से वो कहीं भी अपनी मर्जी से चला जाता है। मुजफ्फरनगर में एक 35 वर्षीय युवक की गर्दन कटी लाश मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। लाश के पास से उसकी साइकिल भी जो की तो खड़ी मिली, जहां देखते ही देखते मौके पर राहगीरों के साथ ही ग्रामीणों की भीड़ भी जुट गई। किसी ने घटना की सूचना स्थानीय पुलिस के साथ ही यूपी 112 डायल को भी दे दी। गर्दन कटी लाश मिलने से की सूचना मिलते ही पुलिस विभाग में भी हड़कंप मच गया और आनन फानन में ही दो थानों की पुलिस फोर्स के साथ ही सीओ सिटी कुलदीप कुमार सिंह भी मौके पर पहुंच गए, जहां पुलिस ने शव की शिनाख्त के काफी प्रयास किए, मगर घंटों की कड़ी मशक्कत के बाद भी शव की शिनाख्त नहीं हो सकी। Doctor Naveen Kumar sharma the civil और क्रिमिनल बार एसोसिएशन के पांचवीं बार अध्यक्ष बन गए हैं। सभी अधिवक्ताओं ने फूल माला पहनाकर उनका स्वागत किया। यूपी की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए Newz World India.